असलामु अलेकुम वरहमतुलाहिव बरकातु हूँ शादी शुदा औरतों की पहचान तो जैसे बस इस मंगल सूत्र में लाल हरी चूडियों में, बिच्वों में, टो रिंग्स में ही रह गई है अलामत शादी के नाम पर या कोई भी वज़ा से मंगल सूत्र पहनना, काली पोत का लच्छा पहनना जायज नहीं है शादी शुदा औरतों की पहचान बना दिया गया है इसे गले में काली पोत का लच्छा, पैरों में बिच्वे यानी टो रिंग्स, ये पहनना ये सब गयर मुसल्मान के तौर तरीखे है इसलाम का इससे कोई लेना देना नहीं है, ये सरासर गलत रसम है जो की आज मुसल्मानों में पाए जा रही है ना सिर्फ ये बिद्दत है बलकी ये शिर्क में भी शुमार होता है इसलिए के नबी सले लाहु अलिया ने फरमाया जिसने किसी चीज़ को लटका लिया यानी गले में पहना या हाथ पैर में काले धागे पहने इस नियत से के ये हिफाज़त कर सकता है बला को टाल सकता है बरकते ला सकता है तो ये शिर्क में शुमार है शरियत इसके सख्त खिलाफ है नभी करम सलिए लाहु अलेही वसल्म ने इसे शिर्क कहा कोई भी ऐसी चीज़ जो गएर मुस्लिम कोई अमल के तोर पहनता है जैसे के हिफाज़त के तोर पहनना जायज नहीं है इसलिए के अब हम इस चीज़ को किस किस को बताएंगे के ये चीज़ हमने उस नियत से नहीं पहनी तो लिहाज़ा उससे इहतियात करना और उसको ना पहनना ही उसका एक शरई हल है इसलाम में ऐसा कोई सूत्र नहीं है जिससे सब कुशल मंगल हो जाए मंगल सूत्र मंगल माने सब कुशल मंगल रहेगा जब तक ये गले में लटका रहेगा ये भी तावीज की ही एक शकल है जो के बिलकुल भी जायज नहीं है लिहाजा मंगल सूत्रू, पैरों में बिच्वे यानि टोरिंग्स या कोई काले धागे, काले मोती वगेरे पहनना जायज नहीं है इसे बिलकुल अवाइड करें, अल्ला हमारी हिफाज़त करे, लानती अमल करने से, शिर्क और बिद्दत से, आमीन या रब आलमीन